Hello everyone and welcome to meraki youtube. Today we shall study the contribution of Luther Gulick to administrative management theory, और जिसे हम कहते हैं स्ट्रक्चरल थियरी और Traditional Theory और Classical Theory और मैकेनिस्टिक थियरी और Formal Organization Theory. ये सभी नाम है Administrative Management Theory के। तो इसमें कंट्रीब्यूशन क्या रही Luther Gulick की, ये आज हम पढ़ेंगे। नाउ आगे बढ़ने से पहले I would like to tell you कि दो तीन दिन से मैंने जो, अ, meraki youtube पर कुछ क्वेश्चंस डालने स्टार्ट किए हैं, एमसीक्यू क्वेश्चंस और कुछ revision posts I have been posting, पर ज़्यादा लोग उस पर अभी कुछ खास रिप्लाई नहीं कर रहे हैं। तो ये क्वेश्चंस मैं आपके लिए डाल रही हूँ ताकि डेली आपके दो तीन दो तीन क्वेश्चंस जो हैं वो रिवाइज हो जाएं और एग्जाम टाइम पे बर्डन ना हो, साथ ही साथ आपके जो कंसेप्ट्स हैं क्लियर हो जाएं। तो meraki youtube चैनल के अगर आप कम्युनिटी टैब पे जाएंगे तो वहाँ पे आपको ये पोस्ट्स मिल जाएंगी, नहीं तो अगर आपने बेल आइकन दबाया हुआ है तो आपको वैसे ही अपने न्यूज़ फीड के अंदर ये पोस्ट जो है दिख जाएंगी। तो प्लीज़ इनको वीडियोस को देखने के बाद ही आंसर कीजिए ताकि आप कोई भी ऐसे रैंडम आंसर ना, अ, सिलेक्ट करें, नहीं तो बड़ा दुख होता है कि आप इतने, अ, कि मैं इतने ध्यान से पढ़ा रही हूँ और फिर भी अगर गलत रिस्पॉन्सेज मिले तो, राइट। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। Now Luther Gulick and Lyndall Urwick, ये दो नाम है जो हम कई बार सुनते हैं और अक्सर साथ में ही सुनते हैं। तो ये नाम फेमस कब हुए? जब papers on the science of administration, papers on the science of administration जब पब्लिश हुए 1937 में। तो जो Administrative Management Theory है, जिस थियरी की हम बात कर रहे हैं, जिसमें कंट्रीब्यूशन थी हमने पढ़ी लास्ट लेक्चर में हेनरी फेयोल की, वो थियरी अपनी चरम सीमा पे थी, अपने हाईएस्ट पॉइंट पे थी, जिसको हम जेनिथ बोलते हैं, उस पे थी। तो तब से इन दोनों का जो नाम है बहुत ज़्यादा फेमस हो गया। ये जो पेपर्स थे, papers on the science of administration, ये लिखे थे Luther Gulick ने और उनको एडिट किया था लिंडॉल उर्विक ने। अब इन दोनों की खास बात क्या थी कि इनकी जो थियोरी है it was based on both experience and research. तो ऐसा ही नहीं है कि खाली एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस था और ऐसा भी नहीं है कि खाली इन्होंने रिसर्च वर्क किया, दोनों ही इनके पास थे। और एक्सपीरियंस भी कैसा था इनके पास, दोनों के पास पब्लिक एक्सपीरियंस भी था और प्राइवेट एक्सपीरियंस भी था। गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन में काम करने का एक्सपीरियंस भी था और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में काम करने का एक्सपीरियंस भी था। और एक यूनिक एक्सपीरियंस जो कि दोनों के पास था वो क्या था, और वर्किंग इन मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन। ये दोनों अपने अपने टाइम में कभी ना कभी ही इन्होंने कुछ ना हद तक एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन में काम किया था, तो वहां से भी कुछ चीज़ें थी जो इन्होंने अपनी थियोरी में डाली। अब इन दोनों ने क्या कहा, rule of thumb should be replaced by science of management and they believed in universality of principles. मतलब जो प्रिंसिपल्स हैं वो यूनिवर्सल हैं, अगर वो पब्लिक ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं तो वो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में भी काम करेंगे। तो, तो ये जो दोनों हैं ये सिमिलैरिटीज हैं किसके साथ, Administrative Management Theory के साथ, राइट। लेकिन थोड़ा सा ये अलग कहाँ पे थे, ये डिफर कहाँ करते हैं, इन्होंने कहा Administration is an art as well as a science. हालांकि जो इससे पहले के जो Thinkers थे उन्होंने क्या कहा था, एडमिनिस्ट्रेशन is science, वो खाली साइंस की बात कर रहे थे, पर इन्होंने बोला कि ये कला भी है और ये विज्ञान भी है। इन्होंने कहा the art of administration is honed through the science of management. Administration एक कला है, पर उसको अगर इम्प्रूव करना है, उसको पॉलिश करना है, तो उसके लिए साइंस ऑफ मैनेजमेंट चाहिए। तो जो विज्ञान है मैनेजमेंट का, वो इम्प्रूव करता है, इम्प्रोवाइज करता है एडमिनिस्ट्रेशन की कला को। ये कहा Luther Gulick ने और लिंडल उर्विक ने। अब हम इनको एक एक करके पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Luther Gulick के बारे में। अब ये कुछ फैक्ट्स हैं Luther Gulick के बारे में। ये अमेरिकन पॉलिटिकल साइंटिस्ट थे एंड एक public administration expert रहे। He was born in Osaka, Japan in 1892. Served in National Defense Council during World War One. तो ये इनका जो मिलिट्री एक्सपीरियंस की बात हम कर रहे थे वो था। Also worked in City Research Institute New York for 40 years. यहाँ पे नोट ये करना है कि हालांकि इनका जन्म जो है वो जापान में हुआ, पर ये एक अमेरिकन सिटीजन थे, राइट। और इन्होंने न्यूयॉर्क में सिटी रिसर्च इंस्टीट्यूट के अंदर 40 साल तक काम किया। 1921 से 62, लगभग 40 साल हो गए, 39 इयर्स, उन्होंने इंस्टीट्यूट ऑफ public administration जो है उसके प्रेसिडेंट के तौर पे काम किया और इसी इंस्टीट्यूट के ये बाद में चेयरमैन बन गए 1962 और वहाँ पर 20 सालों तक रहे, चेयरमैन की तरह रहे। Now from 54 to 56 he served as administrator of the New York City. मतलब पहले की ही बात हो रही है, जब वो प्रेसिडेंट थे इंस्टीट्यूट ऑफ public administration के, तब ये 2 साल बीच में न्यूयॉर्क सिटी के एडमिनिस्ट्रेटर भी रहे और साथ ही साथ ही कई यूनिवर्सिटीज़ में प्रोफेसर के तौर पे भी इन्होंने काम किया, राइट। तो ये कुछ फैक्ट्स थे Luther Gulick के बारे में। इनकी मेन कंट्रीब्यूशंस क्या है Luther Gulick की? जो मेन कंट्रीब्यूशंस है वो है administrative reflections from World War two. यहाँ पे नोट ये करना है कि इन्होंने मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन में काम किया था वर्ल्ड वॉर वन के दौरान, पर जो बुक है उसकी उसमें वो किसके ऊपर है, वर्ल्ड वॉर टू के ऊपर है, right. Second is metropolitan problems and American ideas. Third, modern management for the city of New York, and fourth, papers on the science of administration, जिनको एडिट किसने किया, लिंडॉल उर्विक ने। तो ये कंट्रीब्यूशन थी मेन Luther Gulick की। Now as always Luther Gulick की जो कंट्रीब्यूशन है एडमिनिस्ट्रेशन में, जितने भी काम हैं उनको मैंने इजीली समझने के लिए फोर हेडिंग्स में डिवाइड कर दिया है, राइट। ये फोर हेडिंग्स कौन कौन सी हैं? बेसिस ऑफ डिपार्टमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अगर हमें डिपार्टमेंट्स बनाने हैं तो क्या क्या किस किस आधार पे हम उनको बना सकते हैं, तो इन्होंने चार ऐसे बेसिस दिए। Next is elements of administration या फिर फंक्शंस ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, तो इन्होंने सेवन फंक्शंस दिए। Third is principles of administration, इन्होंने टेन प्रिंसिपल्स दिए। And fourth is aspects of time. Time को हम किस किस तरीके से देख सकते हैं, इसके कौन कौन से साइड्स हैं, राइट। तो आइए देखते हैं।
Now the first heading is basis of departmental organisations. तो Gulick ने कहा कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है उसके हमें जितना भी काम है उसको डिवाइड कर देना चाहिए और डिवाइड करके हमें डिपार्टमेंट्स बनाने चाहिए। अब ये डिपार्टमेंट्स जो होंगे ये किस आधार पे बनेंगे, इनका बेस क्या होगा? तो Gulick ने चार बेस हमें दिए। The first one is on the basis of purpose और फंक्शन। जो हम डिपार्टमेंट बनाने जा रहे हैं या जो भी हम ऑर्गेनाइजेशन का छोटा सब ऑर्गेनाइजेशन बनाने जा रहे हैं वो काम क्या करेगा। फॉर एग्जाम्पल वो कॉमर्स का काम अगर करेगा, उसका जो मेन काम है वो कॉमर्स से डील करने का है, तो वो हो गया डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स। या फिर ट्रांसपोर्टेशन के लिए हमने एक अलग से डिपार्टमेंट बना दिया, तो that is department of transportation. मतलब यहाँ पर और डिपार्टमेंट का जो आधार है वो है उसका फंक्शन, उसका पर्पस क्या है। सेकेंड is process और स्किल्स। किसी काम को करने के लिए अगर कोई स्पेशल स्किल्स चाहिए तो उन स्किल्स के बेसिस पे हम अगर डिपार्टमेंट बना दें। फॉर एग्जाम्पल अगर लॉ है तो लॉ करने के लिए आपको स्पेसिफिक एक लॉ की नॉलेज होनी चाहिए, लॉ की डिग्री होनी चाहिए, तो that is, इसलिए हमने एक अलग से ऑर्गेनाइजेशन बना दी department of law. Similarly engineering, इसके लिए आपको कुछ टेक्निकल स्किल्स रिक्वायर्ड हैं, तो हमने बना दिया डिपार्टमेंट ऑफ इंजीनियरिंग। तो ये ऑर्गेनाइजेशंस हो गई on the basis of process और on the basis of skills. Now third is departments और organisation on the basis of persons. Persons कौन से? क्लाइंटेल, मतलब क्लाइंट्स कौन है, किनको आप डील कर रहे हैं, आपके कस्टमर्स कौन रहेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई डिपार्टमेंट है which deals with women and child welfare, तो ये एक पर्टिकुलर क्लाइंट्स हो गए इनके, विमेन एंड चाइल्ड चिल्ड्रन, ठीक है। तो ये हो गया department on the basis of persons. And last is place और एरिया। अगर कोई डिपार्टमेंट है या कोई ऑर्गेनाइजेशन है जो किसी पर्टिकुलर एरिया को देख रही है, फिर वो फंक्शन चाहे कुछ भी करे पर उस एरिया, एक एरिया को देख रही है, that is organisation on the basis of place. For example tribal area department, right. तो हमें Gulick ने ये चार तरीके के बेसिस दिए, पर ये जो इसका इनका कंसेप्ट था इसे बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया। क्यों? क्योंकि कोई भी एक ऑर्गेनाइजेशन है या कोई भी एक डिपार्टमेंट है वो किसी एक चीज़ पे आधार, इनमें से एक चीज़ पे आधारित नहीं होता, राइट right? तो अगर सपोज ट्राइबल एरिया डिपार्टमेंट है तो वो वहाँ के लोगों को तो डील कर रहा है, पर वो और भी कुछ काम कर रहा होगा, या फिर वहाँ के लोगों को डील करने के लिए कुछ ना कुछ स्पेसिफिक स्किल्स भी चाहिए होंगे, वहाँ के लोगों की नॉलेज चाहिए होगी, वहाँ की टोपोग्राफी के बारे में पता होना चाहिए। तो हम ऐसे नहीं कह सकते कि कोई भी डिपार्टमेंट या कोई ऑर्गेनाइजेशन इनमें से सिर्फ एक बेस के ऊपर आधारित होती है, राइट। तो इसलिए इनका जो ये कंसेप्ट था उसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया। Now the next heading is elements और फंक्शंस ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। तो इससे पहले जब हमने हेनरी फेयल पढ़ा तो हमने पढ़ा उन्होंने भी एलिमेंट्स और फंक्शंस ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन दिए थे, जिसको हमने करा था पी ओ ट्रिपल सी से, राइट। अब पी ओ ट्रिपल सी की फुल फॉर्म क्या है आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो अब इन्हीं को इम्प्रोवाइज करके Gulick ने शॉर्ट फॉर्म बनाई, एक्रोनिम बनाया POSDCORB. POSDCORB. अब इसके हम फुल फॉर्म देखते हैं। पी स्टैंड्स फॉर प्लानिंग, हमें पता है प्लानिंग क्या होता है, तो सबसे पहले एलिमेंट है, फंक्शन है एडमिनिस्ट्रेशन का क्या, प्लानिंग, फोर प्लान करना, right. Second is organising, to build up the structure, चाहे वो मटेरियल स्ट्रक्चर हो चाहे ह्यूमन स्ट्रक्चर हो, उसको बिल्ड अप करना, ऑर्गेनाइज करना। थर्ड इज स्टाफिंग। स्टाफिंग में क्या आ गया, जितने भी पर्सनल एडमिनिस्ट्रेशन है, रिक्रूटमेंट हो गई, आपकी अपॉइंटमेंट हो गई, प्रमोशन हो गई, ये सारा आता है स्टाफिंग में। डी से है डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग मतलब कमांड देना, ऑर्डर देना सबॉर्डिनेट्स को। कौन ऑर्डर देगा, मैनेजर्स ऑर्डर देंगे। नेक्स्ट इज कोऑर्डिनेटिंग। अब आपको ध्यान देना है कि ये जो एक्रोनिम है इससे सी ओ दोनों से बनता है कोऑर्डिनेटिंग, हार्मनी बनाए रखना सबॉर्डिनेट्स के बीच में। आर इज रिपोर्टिंग. ना उसने क्या कहा, every subordinate must report to the superior, her subordinate superior को रिपोर्ट करेगा, और क्योंकि वो रिपोर्ट जो जाएगी कौन कर रहा है, सबॉर्डिनेट सीनियर को कर रहा है, तो नीचे से ऊपर जा रहा है, तो therefore it is upward flow of information, information नीचे से ऊपर जाती है। एंड बी से क्या हो गया, budgeting, that is financial administration. तो जो हेनरी फेयल के फाइव एलिमेंट्स थे पी ओ ट्रिपल सी, उनको Gulick ने इम्प्रोवाइज करके सेवन एलिमेंट्स में कन्वर्ट कर दिया POSDCORB, राइट। तो this was all for elements of administration. Now we are done with basis of departmental organizations as well as elements of administration. अब हम करते हैं प्रिंसिपल्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन। तो Gulick ने ये दस प्रिंसिपल दिए, कौन कौन से हैं, डिवीजन ऑफ वर्क और specialization, departmentalization based on four P's, coordination through hierarchy, coordination by ideas, या जिसको हम कहते हैं deliberate coordination, fifth is coordination through committees, sixth decentralization, seventh unity of command, eighth staff and line, ninth delegation and tenth span of control. इसमें आप देखेंगे कि तीन प्रिंसिपल्स तो कोऑर्डिनेशन से रिलेटेड ही हैं, third, fourth, fifth, coordination through hierarchy, next is by ideas and next is through committees, right. अब इनको हम एक एक करके देखते हैं। Now the first is division of work और स्पेशलाइजेशन। इसको जो डिवीजन ऑफ वर्क है Gulick ने बेस कहा है ऑर्गेनाइजेशन का, तो उनका सबसे इंपॉर्टेंट जो प्रिंसिपल है that is division of work और स्पेशलाइजेशन।
तो ये इनकी बहुत फेमस स्टेटमेंट है। क्या है ये? Work division is the foundation of organisation, indeed the reason for organisation. कि एक कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है उसकी फाउंडेशन है, उसका बेस है वर्क डिवीजन। ना ही खाली बेस है बल्कि उस ऑर्गेनाइजेशन का अस्तित्व है, उसका होने का कारण है। Division of work and integration are the bootstraps by which mankind lifts itself in the process of civilization. तो ये एक बहुत फेमस स्टेटमेंट है Luther Gulick की, ये आपको पता होना चाहिए इन केस अगर क्वेश्चन आ जाए। uh, मैं आपको बताना भूल गई कि जो Luther Gulick है उनकी एजुकेशन, उनकी PhD is from Columbia University, right, Columbia University. Next is departmentalisation based on four Ps. ये हमने पहले ही कर लिया है कि पर्पस के बेस पे, प्रोसेस के बेस पे, पर्सन, प्लेस, इन चारों के बेसिस पे ऑर्गेनाइजेशन के जो डिपार्टमेंट्स हैं वो हम बना सकते हैं। इन्होंने क्या कहा, Gulick ने क्या कहा, that out of the four Ps only one P is the basis for the formation of a department. और क्योंकि इन्होंने कहा ओनली वन पी, इसलिए ये बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज हुआ। This was his most criticised principle and इसको अनसस्टेनेबल भी कहा गया, गया, right. Next is coordination through hierarchy. तो कोऑर्डिनेशन पे Gulick ने बहुत स्ट्रेस दिया। उन्होंने क्या कहा कि hierarchy helps in avoiding confusion and facilitating coordination. क्यों? हमें पता है कि हमारे बॉस कौन है, हमें किसको रिपोर्ट करना है, तो कंफ्यूजन जो है वो कम होगी। और the superior is responsible for establishing harmony among the subordinates using using his authority. और हर सुपीरियर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि उसके नीचे जितने भी कर्मचारी आते हैं, जितने भी लोग आते हैं, उनके बीच में वो हार्मनी बनाए रखे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है डेलिब्रेट कोऑर्डिनेशन और कोऑर्डिनेशन बाय आइडियाज। डेलिब्रेट क्या होता है? जो हम जान के करते हैं, प्लानिंग के साथ करते हैं। तो it is coordination achieve deliberately through proper planning. और इसका एक तरीका उन्होंने क्या बताया, by clarity in organisations policy. अगर हम पहले ही एक जो ऑर्गेनाइजेशन की पॉलिसी है उसे क्लियर बनाएंगे और उसका एक्चुअल मतलब क्या है वो बता देंगे, तो उससे होने वाले सारे कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं वो पहले ही रिजॉल्व हो जाएंगे। Now next is coordination through committees. Committees क्या है, होती है मल्टी मेंबर बॉडी होती है। तो इसमें क्या था कि जब भी कोई कॉन्फ्लिक्ट आए तो एक मल्टी मेंबर बॉडी बना दी जाए जो सारे उसकी कॉन्फ्लिक्ट के कारण देखे और कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने में हेल्प करे। तो ये था coordination through committees. Now coming to the sixth principle, it is decentralisation या डिस्पर्शन ऑफ पावर भी इसको कहा जाता है। इन्होंने क्या कहा कि जिस लेवल का वर्क है उस लेवल पर डिसेंट्रलाइजेशन होनी चाहिए। मतलब जिस लेवल का काम है उस लेवल के लोगों को अथॉरिटी मिलनी चाहिए कि उस काम को पूरे तरीके से कर सकें, राइट। तो if the work is If the work is local in nature, अगर कोई काम ऐसा है जो लोकल लेवल पे करना है, then authority should be decentralise to the local level. तो ऐसा नहीं है कि खाली लोकल लेवल के वहाँ पे जो लोग हैं वो काम करें, बल्कि उन लोगों को अथॉरिटी भी दी जाए, पावर भी दी जाए वो सारे काम करने के लिए, right. Now next is seventh principle is unity of command. Unity of command हमें पता है that every subordinate should get directions from one superior only, ठीक है जी। Next is staff and line. ये एक प्रिंसिपल है जो Gulick के मिलिट्री एक्सपीरियंस से लिया गया है, जो उन्होंने मिलिट्री एक्सपीरियंस लिया वहाँ से प्रिंसिपल ड्रॉ हुआ। लाइन एजेंट्स या लाइन अथॉरिटी कौन सी होती है जो पीपल को सर्व करती है डायरेक्टली, और स्टाफ एजेंसी कौन सी होती है जो लाइन एजेंसीज को असिस्ट करती हैं। मतलब अगर हम किसी भी डिपार्टमेंट में जा रहे हैं, जो डिपार्टमेंट के जो लोग हमें डायरेक्टली मिलते हैं, जो हमें डायरेक्टली सर्व कर रहे हैं, जो हमारी डायरेक्टली प्रॉब्लम्स लेते हैं, वो कौन है? Line agencies. स्टाफ एजेंसीज कौन सी हैं जो इनको हेल्प करती हैं अपने काम करने के अंदर। तो ये एक प्रिंसिपल है जो Luther Gulick ने दिया। Next is delegation. इन्होंने क्या कहा that manager should perform only important function, जो ज़रूरी काम है वही मैनेजर करे, बाकी वो क्या कर दे, वो अपने जूनियर्स को डेलीगेट कर दे। अब डेलीगेशन और डिसेंट्रलाइजेशन में फ़र्क होता है, राइट। I hope आपको ये पता होगा। तो बाकी का जो काम है वो उसके सबॉर्डिनेट्स करें। Last principle is span of control. यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात कि Luther Gulick ने कोई स्पैन ऑफ कंट्रोल का जो एम्प्लॉयज़ का नंबर नहीं दिया। कुछ लोग बोलते हैं कि जैसे Luther Gulick ने कहा कि फाइव टू सिक्स एम्प्लॉयज़ होते हैं, वो उर्विक ने कहा था जो भी नंबर दिया था, Luther Gulick ने कोई नंबर मेंशन नहीं किया। तो स्पैन ऑफ कंट्रोल क्या होता है कि एक जो सीनियर है वो अपने अंडर कितने लोगों को संभाल सकता है, कितने लोगों को वो डील कर सकता है। तो Gulick did not mention the number of employees, और उन्होंने कहा it depends from organisation to organisation, किसी में ज़्यादा भी कर सकते हैं और किसी में कम लोगों को कंट्रोल भी कर सकते हैं, राइट। नाउ नेक्स्ट Contribution जो आती है that is aspects of time. ये आपको हर जगह नहीं मिलेगी, तो कोशिश करिएगा इसको ध्यान से सुनने की, राइट। तो अब Gulick ने क्या कहा, उन्होंने एम्फोसाइज किया time as a crucial factor in the organisation. एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर टाइम जो है, वक्त एक बहुत ज़्यादा क्रूशियल फैक्टर होता है। और उन्होंने कहा कि टाइम के या समय के, वक्त के कुछ पहलू हैं। तो इन्होंने पांच पहलू दिए, फाइव एस्पेक्ट्स दिए, पांच, उस पांच तरीके से हम वक्त को देख सकते हैं। वो पांच तरीके कौन-कौन से हैं? Number one, time as input. किसी भी चीज़ में जो लग रहा है वक्त इनपुट की तरह, वो हो गया time as input. Second is time as output. Output के तरीके से, तरह से कौन सा टाइम निकल के आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल कोई काम है, आपने जल्दी कर लिया तो आपका टाइम बच गया, तो that is time as output.
थर्ड नंबर पे है time as flow of events. जो इवेंट्स गुजर रहे हैं तो वो वक्त में ही गुजर रहे हैं, तो ये एक पहलू है देखने का वक्त को, time as flow of events. Fourth है time as gap between two or more important events. कोई ऑर्गेनाइजेशन है उसमें दो इवेंट्स हैं ए और बी, तो इनके बीच का कौन कितना वक्त लगा, ये है फोर्थ पहलू। थर्ड में क्या था, ए को करने में कितना टाइम लगा, बी को करने में कितना टाइम लगा। फोर्थ कौन सा है, इन दोनों के बीच में जो टाइम लगा, दो इवेंट्स के बीच का जो टाइम है, that is time gap between two important events. And last is time as management policy. Management policy का एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है टाइमिंग, किस कौन से टाइम पे क्या डिसीजन लेना चाहिए, क्या एक्शन लेना चाहिए, that is timing as management policy. तो ये पांच तरीके से टाइम को हम देख सकते हैं Luther Gulick के हिसाब। तो ये थी Luther Gulick की contributions to administrative management theory. So that's it for today. Thanks a lot for watching. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलती है कि मैं और वीडियोस बनाऊं, और प्लीज़ इसे अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें। Till the next video comes, stay tuned and have a nice day.